नमस्कार दोस्तों, मैं चरणजीत सिंह राजस्थान अनूपगढ़ से स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में अपने बात करने जा रहे हैं जो JEN भर्ती आई हुई है RVUNL राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड के लिए, RVPNL प्रसारण निगम लिमिटेड के लिए, JVVNL Jaipur discom, AVVNL Ajmer discom और जोधपुर डिस्कॉम, इन पांचों सरकारी बिजली कंपनियों में JEN भर्ती के लिए जो अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है, शॉर्ट नोटिफिकेशन आप सभी ने देख लिया होगा, लेकिन डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया। सभी के मन में प्रश्न है कि सर Qualification को लेकर क्लियर कीजिए कि पॉलिटेक्निकल वाले अप्लाई कर सकते हैं या क्या डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या, सभी के मन में प्रश्न है। तो सभी चीज़ें अभी क्लियर हो जाएंगी। एग्जाम Pattern क्या रहने वाला है उसके बारे में इस वीडियो में अपनी चर्चा करेंगे, साथ में ही चर्चा करेंगे जो एज लिमिट है वो क्या होगी, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर एज लिमिट के बारे में बताइए, सही से एज लिमिट इसके अंदर क्या होती है। तमाम चर्चा इस बारे में अपने करने वाले हैं इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर इस चैनल पर आप नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सरकारी भर्तियों से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट, हर छोटी बड़ी खबर यहाँ मैं आपसे शेयर करता रहता हूँ। तो बात करते हैं अपने सबसे पहले Qualification को लेकर। तो Qualification जो इसके अंदर रहने वाली है वो रहने वाली है आपकी बीई बी टेक, क्योंकि ये जो भर्ती होती है ये है JEN जूनियर इंजीनियर फर्स्ट की। डिस्कॉम के अंदर JEN जूनियर इंजीनियर फर्स्ट की भर्ती की जाती है। आज से कई साल पहले एक भर्ती की जाती थी डिस्कॉम के अंदर JEN सेकंड की। JEN सेकंड की जो भर्ती की जाती थी उसके अंदर जो योग्यता थी वो थी डिप्लोमा, यानी कि अगर आप पॉलिटेक धारी हैं, आपका पॉलिटेक्निकल किया हुआ है, डिप्लोमा किया हुआ है, तो आप JEN सेकंड के पद के लिए आवेदन कर सकते थे। लेकिन काफ़ी लंबे अरसे से डिस्कॉम ने इसमें संशोधन कर दिया और तभी से जो एक ही भर्ती निकाली जाती है हमेशा JEN फर्स्ट, JEN सेकंड के आवेदन नहीं मांगे जाते। तो JEN सेकंड से पहले JEN फर्स्ट में जो प्रमोशन होता था अब वो प्रक्रिया बंद कर दी है। अब सीधे ही JEN फर्स्ट जो है उन्हीं के लिए ये भर्ती निकाली जाती है और उसके अंदर जो योग्यता रखी जाती है, the candidate must hold full time four year graduation, ठीक है, four year graduation degree full time, यानी कि आपका बीई बी टेक किया होना चाहिए और वो रेगुलर होना चाहिए, फुल टाइम होना चाहिए। ऐसे नहीं है कई जगह जो है वो डिस्टेंस एजुकेशन वाला भी मैटर रहता है। मैंने एक दो दिन पहले एक कमेंट देखा था कि सर मेरा डिस्टेंस से बीई बी टेक किया हुआ है, मैंने तो नहीं सुना डिस्टेंस वाला बीई बी टेक वैलिड होता है क्या। और जहाँ तक है बी ई बी टेक डिस्टेंस वाला वैलिड नहीं है राजस्थान के अंदर। तो जो है आपका जो फुल टाइम आपका किया होना चाहिए बीई बी टेक, वही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल के हैं, तो ये मैंने इलेक्ट्रिकल के लिए बताया। तो आपका संबंधित ब्रांच के अंदर बीई बी टेक होना चाहिए, ठीक है। तो ये तो था पॉलिटेक्निक वाले इसमें नहीं अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि जो JEN फर्स्ट की इसके अंदर भर्ती निकलती है वो बीई बी टेक के लिए ही है। JEN सेकंड की भर्ती इसमें आना बंद हो गई है।
तो इसी तरह अब ये आगे है जो मैकेनिकल के लिए Qualification है, सेम ही है, ऐसे ही सिविल के लिए है। ये सिविल के लिए, मैकेनिकल के लिए मैंने इसमें लिख दिया है कि must hold full time four year graduation degree, तो ये आपकी मैकेनिकल में होनी चाहिए। इसी तरह सिविल के लिए है ये बात, इसी तरह सी एंड आई के लिए और इसी तरह फायर एंड सेफ्टी के लिए। तो अब आगे बात करते हैं अपने एज लिमिट को लेकर। एज लिमिट को लेकर प्रश्न आ रहे थे कि सर इसमें एज लिमिट क्या रहने वाली है, तो एज लिमिट मैं सभी को बता दूं, न्यूनतम एज 21 वर्ष रहने वाली है, अधिकतम एज 40 वर्ष रहने वाली है। 21 से 40 वर्ष इसके अंदर आपकी एज रहेगी। अगर आप एक जनवरी 2025 को 21 साल के हो रहे हैं और अधिकतम एज आपकी 40 वर्ष नहीं हो रही है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अपर एज लिमिट में छूट है मेल कैंडिडेट्स के लिए जो एस सी एस टी से हैं, एस सी एस टी और ओ बी सी के कैंडिडेट हैं, एम बी सी के कैंडिडेट हैं, उनको 5 साल की इसके अंदर छूट है। इसी तरह अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं और अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं और जनरल के हैं या ई डब्ल्यू एस के हैं तो आपको 5 वर्ष की छूट है। और वहीं अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं और आप S C S T O B C M B C के कैंडिडेट हैं तो आपको 10 वर्ष की इसमें छूट है। ये बात थी एज को लेकर। आगे बात कर लेते हैं अपने सिलेक्शन प्रोसीजर को लेकर, क्या इसके अंदर Pattern रहता है। तो इसके अंदर जो आपका Pattern रहेगा, इसके अंदर एक कॉमन रिटन एग्जाम होगा आपका, ठीक है, कॉमन रिटन एग्जाम होगा, सीबीटी बेस्ड एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है और आईबीपीएस इसका एग्जाम कंडक्ट करवाएगी। क्योंकि नए स्टूडेंट हैं उनको पता नहीं होगा, ओल्ड जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो इसके साथ जुड़े हुए हैं उन सभी को पता है। आईबीपीएस इस, इसका एग्ज़ाम करवाती है और बैंकिंग Pattern पर ये एग्ज़ाम होता है और ज़्यादा समय नहीं मिलता। जैसे ही जो आपका नोटिफिकेशन जारी होगा और उसके बाद जो अंतिम तिथि होगी एग्ज़ाम फॉर्म भरने की, उसके तकरीबन 40 से 45 दिन में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने की लास्ट डेट होगी उसके बाद 40 से 45 दिन में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाता है। पिछले सालों का अगर अपने Pattern देखें तो उसके अनुसार, और जो आपका एक ही एग्ज़ाम लिया जाएगा जो सीबीटी होगा, और इसके अंदर जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, इसके अंदर क्या होता है कि 5 ऑप्शन होते हैं, ए बी सी डी ई। जिस तरह अब राजस्थान के अंदर तो क्या है, जो R M S S B exam लेता है उसके अंदर पांचवा गोला तब भरना होता है जब अपने उस उस प्रश्न को नहीं करें, उस प्रश्न को छोड़ रहे हैं, तो नेगेटिव मार्किंग से बचने के लिए अपने पांचवा गोला भरते हैं। लेकिन इसके अंदर Pattern वो नहीं है, इसके अंदर ए बी सी डी ई पांचों में से कोई भी आंसर हो सकता है, इसके अंदर ई भी आपका आंसर हो सकता है, तो इसका विशेष ध्यान रखिएगा, इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा। तो इसके अंदर पांचों में से कोई भी आपका हो सकता है। इसके अंदर पांचवें ऑप्शन को तब नहीं भरना कि अगर आप वो प्रश्न छोड़ रहे हो, वो Pattern इसमें नहीं है। इसके अंदर कोई भी प्रश्न उत्तर आपका हो सकता है पांचों में से। क्वेश्चन पेपर के आपके टू पार्ट इसके अंदर रहते हैं।
पार्ट ए और पार्ट बी उसके बारे में बता देता हूँ। जो पार्ट ए होता है उसको 60 परसेंट वेटेज मिलता है, पार्ट ए को 60 परसेंट वेटेज। और उसके अंदर जो आपका एग्जामिनेशन Syllabus रहता है, Syllabus ऑफ द एग्जामिनेशन, जो आपका डिग्री के अंदर इंजीनियरिंग का Syllabus था, जो इलेक्ट्रिकल जैसे आपने पढ़ा, बीई बीटेक का जो Syllabus था वही रहेगा, लेकिन एमसीक्यू टाइप उसके अंदर क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और एमसीक्यू टाइप के अंदर आपके पांच ऑप्शन होंगे, ये मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। पांचों में से आपका कोई भी आंसर हो सकता है। उसके बाद जो पार्ट बी होगा उसे 40% वेटेज दिया जाएगा इसके अंदर, और उसके अंदर जो आपके होंगे, एक तो रीजनिंग होगी आपकी, और आपका मैथमेटिक्स होगा, जनरल नॉलेज होगा, जनरल हिंदी होगा, जनरल इंग्लिश होगा। इन सभी का जो स्टैंडर्ड रहने वाला है वो टेंथ स्टैंडर्ड रहने वाला है, दसवीं, ठीक है। टेंथ स्टैंडर्ड का ये कठिनाई स्तर इसका रहेगा, रीजनिंग का, मैथमेटिक्स का, जनरल नॉलेज का, हिंदी का और इंग्लिश का। आगे बात कर लेते हैं अपने इसके अंदर, ये तो हो गया Pattern को लेकर। उसके बाद जो रीजनिंग के अंदर क्या कुछ पूछा जाएगा, एनालिटिकल रीजनिंग इसके अंदर लिखा हुआ है, नंबर सीरीज ये टॉपिक आपको कवर करने हैं, लेटर सीरीज ये टॉपिक आपको कवर करने हैं, ओड मैन आउट ये Pattern आपको कवर करना है, कोडिंग डिकोडिंग आपको कवर करना होगा, शेप एंड मिरर आपको कवर करना होगा, इमेजेस आपको कवर करना होगा, क्लॉक और ईटीसी। ईटीसी में तो पूरा ब्रह्मांड आ जाता है, ठीक है। मैथमेटिक्स जो आपकी आएगी, ये मैं आपको क्लियर करना भूल गया था, ये ट्वेल्थ लेवल की आएगी, ठीक है। उसी तरह आपका जनरल नॉलेज और एवरीडे साइंस इसके अंदर पूछा जाएगा, जिसके अंदर करंट इवेंट होंगे, जो भी इश्यूज हैं राजस्थान के, तो ये राजस्थान से संबंधित करंट इवेंट्स होंगे इसके अंदर, और नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस आएंगे, लेकिन वही चीज़ें होंगी जो राजस्थान के अंदर घटित हो रही हैं और उनका कुछ ना कुछ इंटरनेशनल और नेशनल जो संबंध है। और ऐसे जैसे कोई भी इम्पोर्टेंट पर्सन्स हैं, इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, रिसेंट जो न्यूज़ में रहे हैं उनके बारे में, गेम्स हैं, स्पोर्ट्स हैं जो रिसेंट न्यूज़ में हैं, साइंस, इंडियन हिस्ट्री, सिविक्स मतलब नागरिक शास्त्र, ज्योग्राफी, इंडियन पॉलिटी, ईटीसी ईटीसी में फिर वो पूरा ब्रह्मांड आ गया with special reference of Rajasthan. देखो यहाँ पूरी क्लियर लिखा हुआ है स्पेशल रेफरेंस ऑफ राजस्थान। तो ये सारा जो Pattern रहने वाला है पार्ट बी का वो राजस्थान के संदर्भ में रहेगा। हिंदी आने वाली है जिसके अंदर आपका हिंदी ग्रामर रहेगा, ठीक है, ये टेंथ लेवल का रहेगा, मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया। इसी तरह आपका जो इंग्लिश ग्रामर रहने वाला है वो भी आपका टेंथ लेवल का रहेगा। तो ये थी बात थी पार्ट बी की। अब बात कर लेते हैं, इसके अंदर कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग होगी, प्रत्येक गलत आंसर के लिए आपसे नेगेटिव अंक काटे जाएंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं जो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसमें क्या होगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको दो गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। जो आपका रिटन एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम क्लियर करने वालों में दो गुना की जो रिजल्ट जारी किया जाएगा। जैसे जो अगर आपकी चार सौ सत्तासी सीटें हैं टोटल टेक्नीशियन और जेएन की मिला के, तो इसके दो गुना कैंडिडेट जो हैं वो बुलाए जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। और जो जेएन के हैं उसके भी दो गुना बुलाए जाएंगे। इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, कंट्रोल सी एंड आई हो गया ये आपका, ठीक है, और civil and fire and safety जो भी आपकी ब्रांच है उसके दो गुना कैंडिडेट ईच पोस्ट के लिए इसके अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनको बुलाया जाएगा। और जो आपकी एग्जामिनेशन फीस है, तो पिछले जो सालों में एग्जामिनेशन फीस रही वो सोलह सौ रुपये रही जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए। और जो आपकी जिनकी इनकम ढाई लाख से कम थी general EWS S C S T OBC उनकी फीस रही चौदह सौ रुपये। तो ये तो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी जेएन भर्ती को लेकर। और जो आपको सैलरी मिलने वाली है इसके अंदर, यहाँ मैं आपको बता दूं एल टेन आपका लेवल रहने वाला है जेएन का, और उसके अंदर जो सैलरी मिलने वाली है पर मंथ प्रोबेशन के अंदर तेईस हज़ार सात सौ, ठीक है, ये आपकी सैलरी रहेगी प्रोबेशन के अंदर, क्योंकि आप सभी को पता है राजस्थान के अंदर दो साल का प्रोबेशन होता है, प्रोबेशन ट्रेनिंग होती है, जिसके अंदर आपको तेईस हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ इसके अंदर मिलेंगी। दो साल से पहले आप नौकरी छोड़ भी नहीं सकते, अगर नौकरी छोड़ेंगे तो आपको इसके अंदर एक बॉन्ड राशि होती है वो भरनी पड़ेगी। उसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपको जरूर उसके बारे में जानकारी दे दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।